अक्सर हम शारीरिक स्वास्थे पर ध्यान देते हैं, पर दिमाग पर कभी नहीं। शरीर पे लगी चोट हमें दिखती हैं, तो हम उसकी दवा ले लेते हैं। मगर बुरे हाथसों और लोगों से जूजने के बाद, जो चोट मन पे लगती है, वो हमें न दिखती हैं और ना ही हम उसकी मरहम पट्टी करते हैं। हकीकत ये हैं कि जब आपका मन स्वस्थे रहेगा, तो आपका शरीर और जीवन सरल और शांत खुद ही हो जाएगा। ध्यान एक ऐसी प्रक्रिया है, जिससे आप निश्चित रह सकते हैं, कि आपके ना सिर्फ पुराने मन के घाव भरेंगे, बलकि भविश्य में भी आपका मन बलशाली और स्वस्थे रहेगा। आज से रोज ध्यान करके हर दिन हम अपने मानसिक स्वास्थे को एहमियत देंगे, तो उसके लिए ध्यान में बैठते हैं, एक आराम दायक स्थिती में बैठ चाएं, कमर सीरी रहे ये ध्यान रहे, दोनों हथेलियां गोद में रख लें, अंगुठों के छोर आपस में जो पान आने दें, आखे बंद कर लें, और अब एक लंबी गहरी सास भरते हुए उसे शरीर में रोख लें, शरीर के किसी भी तरहा के तनाव को अब शरीर के बाहर जाने दें, जाने दें, जाने दें, एक और लंबी गहरी सास भरें, देखें कि ये पेट तक चली जाए और इसको रोख लें, और अब सास मुह से छोड़ते हुए, अपने शरीर के सारे तनाव को इसके साथ बाहर जाने दें, पूरी सास बाहर खाली कर दें, सास भरें, इसे रोख लें, और मुह से छोड़ते हुए, अपने मस्तिश को धीला छोड़ दें, गर्दन को धीला छोड़ दें, जबड़े को धीला छोड़ दें, सास निरंतर लेते रहें, और सास को और गहरा होते रहने दें, हर सास देखें, आपकी रीड की हड़ी को साफ करते हुए चल रही है, आपके रीड की हड़ी आपके मस्तिश से जुड़ी हुए है, और इसके अंदर सारी उर्जा हर वक्त प्रवाहित हो रही है, हमारी कुंडलिनी जागरण भी यहीं पर होती है, तब ही हम कहते हैं कि ध्यान के लिए सदा सीधे बेठें, क्योंकि उर्जा नीचे से उपर आके आपके खुंडलिनी को जागरण कर देती है, आप वो सब कुछ देख पाते हैं, जो आँखों से नहीं, दिव्वे आँखों से दिखता है, दिव्वे द्रिष्टी से दिखता है, आप अपने भविश्य को भी जान पाते हैं, अतीत में आए किसी भी परिस्थिती की एहमियत समझ पाते हैं, आपका इस दुनिया में हर किसी से क्या लेंदेन हैं, ये आप आसानी से समझ पाते हैं, और जब हम ये समझ चाते हैं, कि हम किस तरह कर्म बंधनों से दूसरों से जुड़े हुए हैं, तो हम उनको माफ भी कर पाते हैं, और खुद भी उनके साथ कोई नए कर्म नहीं जोड़ते हैं। हम उन सारे निचले विचारों से उपर उठ जाते हैं, जो हमें घ्रणा, इर्ष्या, दुख से भरपूर रखते हैं। एक लंबी गहरी सास भरें, और उस परमात्मा के उस दिव्वे प्रकाश को देखें कि वो किस रंग का है, और उसे अपने सास के जरीए अपने शरीर में उतरने दीजिए। शरीर के किसी भी हिस्से में दर्द हो, रुकावट महसूस हो रही हो, कालिक महसूस हो रही हो, तो इस सास को वहां केंदरित कर दीजिए। अक्सर जब भी हमारे शरीर में किसी तरह का दर्द, दुख या पीड़ा आती है, उसका मतलब यही है कि हमें किसी को माफ करने की जरुरत है। हमें खुद को भी माफ करने की जरुरत है, हमें खुद को सुईकार करने की भी जरुरत है। हमने शायद अतीत में कोई बहुत अच्छे काम ना किये हो, लेकिन आज इस ध्यान में बैठकर हम अपनी सारी गलतियों को सुईकार करते हैं। जब हम अपनी सारी खामियों और खुबियों को सुईकार कर लेंगे, हम उसके आगे दुनिया देख पाएंगे, हम अपने परम रूप तक तब ही पहुँच पाएंगे। तो चलिए कुछ बल हम अपने सबसे प्रियदूस्त बनकर अपने आपको प्रेम देते हैं और बोलते हैं कि मैं खुद को माफ करता हूं और उन सब को माफ करता हूं जिन से मैं मिला हूं और जिन्होंने अज्ञानता की वजह से मुझे दुख पहुँचाया हो। सांस निरंतर लेते रहें पर हर सांस के साथ देखिए कि शरीर कितना हलका हो रहा है शरीर में स्थित किसी भी तरह के पुराने तनाओ खुद बखुद बिगहल कर साफ होते जा रहे हैं शायद आज के बाद आपको कुछ दर्द ना भी रहें जो आपके शरीर में कई सालों से चल रहे थे। इस ध्यान को इस विधी को आप जितनी शिद्दत से करेंगे उतनी ही जल्दी आपके जीवन में परिवर्दन आएंगे याद रखें दूसरों के खिलाफ एक बुरी भावना रखने से हम सिर्फ अपने जीवन को मंदा कर रहे हैं, आहिस्ता कर रहे हैं तो चलिए, एक नई उर्जा अपने अंदर समाते हुए, अब हम अपने जीवन में वापस आएंगे दोनों हथेलियों को आपस में रगड़िये और आखों पे रखते हुए देखिये कि ये सारा प्रकाश आपके भीतर जा चुका है और अब धीर इसे आखे खोलिये एक नई दृष्टी कौन से आज से हम इस जीवन को देखेंगे और हर पल अपना ध्यान रखेंगे